सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे class 9th के हिस्ट्री का first chapter the French Revolution. France में जो बहुत बड़ी क्रांति हुई थी उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। हमने अब तक पढ़ा है कि जो फ्रेंच रेवोल्यूशन है वो इम्पोर्टेंस क्यों है, उसने क्या सीख दी है पूरी दुनिया को। उसके बाद हमने पढ़ा कि उसकी शुरुआत कैसे हुई। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे the French society के बारे में। फ्रांस में उस समय जो समाज था और उसमें जो रहने वाले जो लोग थे जिन्होंने क्रांति किया, उनकी स्थिति क्या थी, क्या कंडीशन थी, उनकी आर्थिक हालात के क्या थी, उनके बारे में हम बात करेंगे। क्योंकि कोई भी क्रांति की शुरुआत तभी होती है जब उस समाज में रहने वाले जो लोग हैं वो खुश ना हो, जो सत्ता है, जो राजा हैं, उनसे अगर खुश ना हो तो जो लोग हैं, जो नागरिक हैं, वो क्रांति करते हैं। तो उनके बारे में हम पढ़ेंगे। बट आगे बढ़ने से पहले आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि जब भी हम कोई इंपॉर्टेंट वीडियो डालें उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब तक हम लोगों ने पढ़ा है कि जो लिबर्टी, फ्रीडम और इक्वलिटी की जो भावना है वो इस क्रांति के बाद ही हमारे सामने उभर कर व्यापक रूप से आई। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा कि फ्रांस में जो सिस्टम था मोनार्की का, जो राजशाही जो था वहाँ पे जिसमें राजा हेड होते थे, इस सिस्टम को ख़त्म कर दिया गया और एक नया सिस्टम लाया गया और वो था रिपब्लिक, जिसमें जो हेड होते थे किसी साम्राज्य के वो जनता द्वारा ही चुनकर जाते थे। उसके बाद इस क्रांति में जो इंसान थे, जो नागरिक थे, उनके राइट का डिक्लेरेशन किया गया। इसमें यह बताया गया कि हर एक नागरिक के पास अपना कुछ अधिकार है और हर एक नागरिक इक्वालिटी क्लेम कर सकता है। यानी किसी समाज में रहने वाले जो सारे लोग हैं वो एक समान है, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलेगा, इक्वल अधिकार मिलेगा और सभी पे एक तरह का कानून लागू होगा। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा कि 14 जुलाई को 1789 में क्रांति की शुरुआत हुई। और शुरुआत क्यों हुई थी? क्योंकि एक अफवाह फैली थी कि जो राजा हैं वो आर्मी को ऑर्डर दिया है कि ताकि वो पेरिस शहर में चले जाएं। और इस अफवाह के बाद लोग भयभीत हो गए, लोग डर गए कि अगर आर्मी आ रही है तो उसे लड़ना होगा। और लोग हथियार की तलाश में जो एक किला था, जो एक प्रिजन था, जो कैद खाना था, बेस्टाइल, लोग उसकी तरफ बढ़े और उसको ध्वस्त कर दिया गया। करीब 7000 लोग थे और 7000 लोगों ने मिलकर पीपल्स मिलिशिया का फॉर्मेशन किया था। और इस घटना के बाद पूरे पेरिस और पूरे देश में जो राइट है, जो दंगे हैं, वो बहुत ही ज़ोर शोर से होने लगे। तो अब तक हम लोगों ने ये पढ़ा था। अब हम पढ़ेंगे कि फ्रांस में उस वक्त जो समाज थे, जिन लोगों ने क्रांति किया था, वो लोग कैसे थे, उनकी आर्थिक हालात कैसी थी, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। 1789 के आसपास जो फ्रांस समाज था वो तीन वर्गों में बटा हुआ था, तीन ग्रुप्स में बटा हुआ था और इन ग्रुप्स को हम कहते हैं स्टेट। जो पहला स्टेट है वो है Clergy और इसमें जो रहने वाले जो लोग हैं वो Church से जुड़े हुए होते थे। सबसे पावरफुल ग्रुप यही है और इनको कोई टैक्स नहीं देना पड़ता था। काफ़ी संपन्न होने के बावजूद भी, सबसे पावरफुल होने के बावजूद भी ये लोग टैक्स पे नहीं करते थे।
उसके अलावा जो सेकेंड स्टेट है वो है नोबिलिटी, और इसमें जो रहने वाले जो लोग हैं वो गवर्नमेंट जॉब करते थे, सरकारी नौकरी थी इनकी राजा के दरबार में। ये भी बहुत ही पावरफुल ग्रुप्स है और इनको भी कोई टैक्स पे नहीं करना पड़ता था। इसके अलावा जो थर्ड स्टेट है इसमें आते थे बिजनेसमैन, जो व्यापार करते थे, समुद्र के उस पार जाके व्यापार करते थे। उसके अलावा मर्चेंट जो छोटे व्यापारी थे वो, उसके अलावा कोर्ट ऑफिशियल, फ्रांस में जो कोर्ट होता था उसमें काम करने वाले जो लोग होते थे वो भी थर्ड ग्रुप में आते थे, थर्ड स्टेट में आते थे। इसके अलावा जो लॉयर होते थे, जो टीचर होते थे, वकील और शिक्षक, ये भी थर्ड स्टेट में आते थे। इसके अलावा जो किसान हैं, जो आर्टिसन्स हैं, जैसे कारपेंटर, ग्रीन स्मिथ, ये लोग भी थर्ड स्टेट में आते थे। इसके अलावा स्मॉल पीजेंट, जो सबसे छोटे किसान हैं जिनके पास ज़मीन नहीं है और दूसरे की ज़मीन लेकर रेंट पे खेती करते हैं, वो सभी इस ग्रुप में आते थे। आप देख सकते हैं कि थर्ड ग्रुप में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो कि संपन्न हैं। अगर कोई व्यापार करता है, अगर कोई मर्चेंट है, अगर कोई लॉयर है, वकील है, कोर्ट में काम करता है, तो ये लोग भी संपन्न होंगे। इनके पास भी रुपया का अच्छा खासा संपत्ति होगा, इनकी आर्थिक जो स्थिति है वो अच्छी होगी। तो थर्ड ग्रुप में भी दो भाग में हम बांट सकते हैं। और जो संपन्न लोग हैं इनको हम लोग कहते हैं बॉर्जियस क्लास। ये लेकिन ये संपन्न होने के बावजूद भी इनको उतना अधिकार नहीं मिलता था जितना फर्स्ट और सेकंड ग्रुप वाले को मिलता था। ये लोग भी उतने संपन्न थे जितने फर्स्ट और सेकंड ग्रुप वाले थे, लेकिन इनको उतना अधिकार नहीं मिलता था। इसकी वजह से ये जो बॉर्जियस क्लास था, जो कि संपन्न था, एडुकेटेड था, पढ़ाई लिखाई भी इनकी अच्छी थी, ये लोग के अंदर गुस्सा था और ये लोग जो शोषण हो रहा था इनका, इनके खिलाफ ये लोग क्रांति करना चाहते थे। लेकिन थर्ड क्लास में भी बहुत ऐसे लोग हैं जो कि बहुत ही गरीब हैं और डेली वेज पे काम करते थे, दूसरों की ज़मीन पर रेंट लेकर काम करते थे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो French Society है वो तीन भागों में बटा हुआ है। पहला है Clergy, बहुत ही पावरफुल है, टैक्स पे नहीं करना पड़ता है। सेकेंड स्टेट है नोबिलिटी, गवर्नमेंट जॉब करने वाले आते हैं इसमें और इनको भी कोई टैक्स पे नहीं करता है। और बाकी बचे जो 90 से पचानवे परसेंट जो लोग हैं वो थर्ड स्टेट में आते थे और इनको बहुत ही ज़्यादा टैक्स देना पड़ता था। इस क्रांति के पहले यानी 1789 के पहले जो समाज था फ्रांस में और जो संस्थाएं थी फ्रांस में, उसको हम लोग कहते हैं Old Regime. और Old Regime के अंदर जो थर्ड क्लास है उसको बहुत ही बुरी तरह से दबाया जाता था। उस वक्त पूरे फ्रांस की आबादी का करीब 90 परसेंट जो आबादी है, 90 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो थर्ड स्टेट से बिलोंग करता था। और इस 90 परसेंट आबादी का भी बहुत ज़्यादा हिस्सा या तो मजदूर था या तो किसान था। लेकिन इन लोगों के पास पूरे फ्रांस का मात्र 40 परसेंट ही लैंड एरिया था और इस कम ज़मीन पर इनको खेती भी करना होता था और रहना भी होता था। सबसे बुरी स्थिति थी किसानों की, क्योंकि उतने कम ज़मीन पर उनको खेती भी करना होता था और इतना अनाज उनको उपजा लेना होता था ताकि उसको मार्केट में बेचकर कुछ रुपए हासिल कर सके। लेकिन इसके ठीक उलट जो Nobles थे और जो Clergy थे उनको बचपन से ही बहुत सारे अधिकार मिले हुए होते थे और वो अधिकार थर्ड स्टेट को बिल्कुल भी नहीं मिलते थे। जैसे कि जो Clergy ग्रुप है वो Church के विकास के लिए थर्ड स्टेट से एक टैक्स वसूलता था जिसको वो लोग बोलता था टीथेस।
इसके अलावा जो राजा होते थे वो हर एक गांव में, हर एक प्रांत में एक फ्यूडल को, एक सामंत को चुनते थे ताकि ताकि थर्ड क्लास से टैक्स इकट्ठा करके राजा तक उस टैक्स को पहुंचा दिया जा, जा सके। लेकिन जिस सामंत को, जिस नोबल्स को राजा चुनते थे वो लोग उसमें भी घपलेबाजी करता था और जितना कट था, जितना लिमिट था, उससे एक्स्ट्रा टैक्स वो लोग वसूलता था और जितना कट था राजा का उसको चुकाने के बाद जो बचा हुआ रुपया है वो लोग अपने पास रखता था और इस तरह के टैक्स को वो लोग बोलता था फ्यूडल ड्यूज। तो इस तरह से टैक्स के मामले में भी जो शोषण था थर्ड क्लास का वो काफ़ी ज़्यादा था। फ्रांस में उस वक्त जो थर्ड क्लास था उस पर तीन तरह का टैक्स लगाया गया था। पहला टैक्स है तीथेस, जिसको जो Clergy ग्रुप है वो Church के विकास के लिए टैक्स वसूलता था थर्ड क्लास से। उसके अलावा जो स्टेट होता था, जो राजा होते थे, वो सामंत के माध्यम से डायरेक्ट टैक्स इकट्ठा करते थे किसानों से यानी थर्ड स्टेट से, जिसको वो लोग बोलता था टैली। लेकिन इसमें भी एक पेंच था, जो राजा होते थे जिस सामंत को वो लोग चुनाव करता था वो किसानों से थर्ड स्टेट से कुछ एक्स्ट्रा टैक्स वसूलता था और जितना कट था राजा का उसको देने के बाद जो बचा हुआ जो रुपया, जो बचा हुआ जो टैक्स है वो लोग अपने पास रख लेता था। तो इस तरह से भी जो थर्ड क्लास का शोषण काफ़ी ज़्यादा होता था। इसके अलावा भी एक इनडायरेक्ट टैक्स था, जो भी सामान खरीदने पे, जैसे कि आज हमारे पास हम जीएसटी लगाते हैं किसी भी वस्तु पे, ठीक उसी तरह भी वहाँ पे नमक पे या तंबाकू पे बहुत सारे वस्तुओं पे लोगों को इनडायरेक्ट टैक्स देना पड़ता था और इस ये सब जो सारे टैक्स हैं वो सिर्फ थर्ड स्टेट को ही देना पड़ता था। सो, इस तरह जो राजा के साथ साथ जो फर्स्ट और जो सेकेंड ग्रुप है, जो Clergy है और जो Nobles है, वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली तरीके से जो थर्ड स्टेट है उसे टैक्स लोग वो लोग इकट्ठा करता था।
अलावा जो Clergy और Nobles हैं वो गरीबों से, किसानों से ज़बरदस्ती अपने खेतों में और अपने घरों में काम करवाते थे, बिना किसी वेज का, बिना किसी रुपये का। उसके अलावा जो राजा होते थे वो गरीबों को पकड़कर डायरेक्टली बिना उनकी मर्जी के आर्मी में भर्ती करते थे और उनको बहुत सारे युद्ध लड़ने के लिए भेजते थे। और जो सैनिक में भी इन लोगों को बस सैनिक के पोस्ट पे, बस एक साधारण सैनिक के पोस्ट पे रखा जाता था और जो बड़े बड़े पोस्ट होते थे जैसे कि कर्नल, ब्रिगेडियर, उन पोस्ट पे Nobles लोगों को रखा जाता था। उसके अलावा भी फ्रांस में उस वक्त जो भी पब्लिक कंस्ट्रक्शन होता था, जैसे कि वहाँ पर जो रोड बनता है, जो महल बन रहा होता था, उनमें भी मजदूरों को और किसानों को ज़बरदस्ती बिना किसी वेज का वो लोग काम करवाता था। तो इस वीडियो में हम लोगों ने जाना कि जो थर्ड स्टेट है उस पर कितना सारा दमन होता है, कितना उनको शोषण किया जाता है। थर्ड स्टेट में भी में ही एक क्लास था बॉर्जियस क्लास, जो कि पढ़ा लिखा था और उतना ही सफिशिएंट था, उतना ही उन्नत था जितना कि फर्स्ट और सेकंड क्लास था। उतना संपन्न होने के बावजूद भी उसको कोई राइट नहीं मिला और इसलिए जो बॉर्जियस क्लास है उसमें एक गुस्सा का भावना आया और इस क्रांति में सबसे बड़ा योगदान है वो बॉर्जियस क्लास का है, क्योंकि वो लोग अपने मन ही मन ये फील करता था कि उतना संपन्न होने के बावजूद भी उनको उतना राइट नहीं मिलता है और टैक्स भी सिर्फ थर्ड स्टेट को देना पड़ता था। तो ये जो हालात था उसमें फ्रांस में, उसने एक क्रांति को जन्म दिया और 1789 के बाद जो क्रांति है वो बहुत ही व्यापक रूप से फैला। So this is the end of video. उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और इसका जो अगला लेसन है वो अगले वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा। And thanks for listening.